हेलो विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सभी लोग। प्यारे विद्यार्थियों, SSC CGL 2022 tier 2 का जो result है वो कब तक आ सकता है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। बेसिस जो हमारा होगा वो होगा आपका CGL 2021 का mains, उसको हम एनालाइज करेंगे कि कितने देर लगा था और CGL 2022 का जो mains हुआ था उसकी cut off कैसे बनी थी, जिस हिसाब से उसको इतना टाइम लगेगा। लेकिन यहाँ पे CGL 2022 में cut off कैसे बनेगी ताकि यहाँ पे जो है वो mains के result में समय जो है वो कम लगने वाला है। तो आज सभी बातों पे बात करेंगे, लेकिन अगर आपने अभी तक अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो PMYT discount code use करके आप अनअकैडमी से जुड़ सकते हैं। यहाँ पे डियर स्टूडेंट आपको मिल रहा है डिस्काउंट, PMYT discount code जब यूज़ करोगे तो आपको प्रॉपर डिस्काउंट मिलेगा। आप प्यारे विद्यार्थियों इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ठीक है, बेल आइकन प्रेस करके, ठीक है। CGL 2021 को हम देखते हैं mains, ठीक है। mains में प्री के बाद की मैं बात कर रहा हूँ, प्री कब हुआ था, कब फॉर्म आया था, उसके बाद हम लोग नहीं कर रहे हैं, उसका डिस्कशन हम लोगों ने कर रखा है। ऑब्जेक्टिव यानी कि ये tier 2 है, ये बच्चे हुआ था 8/8/2022 को। कब हुआ था? 8/8/2022, यानी 8 अगस्त को mains का पेपर हुआ था CGL 2021 में, 2022 का में, ठीक है, 2021 का। अगर मैं सब्जेक्टिव की बात करूं तो डियर स्टूडेंट ये हुआ था आपका, यहाँ पे 2C हो गया, ठीक है। अगर मैं सब्जेक्टिव की बात करूं तो 21/8 यानी इस 8 अगस्त को ये आपका ऑब्जेक्टिव हुआ, tier 2 हुआ। और सब्जेक्टिव मतलब आपका जो tier 3 था वो डियर स्टूडेंट का हुआ था, ये हुआ था 21 अगस्त को, ठीक है। और इनका जो result आया था, इनका कंबाइंड जो result आया था वो आया था आपका 21 अक्टूबर को। कब आया था? 21 अक्टूबर। यानी यहाँ पे अगर हम मोटा मोटी समय देखें तो अगस्त के बाद ख़त्म ही हो गया था, सितंबर और अक्टूबर, लगभग 2 महीने बाद, आफ्टर 2 मंथ ये result आपका डिक्लेयर कर दिया गया। फिर टाइपिंग और CPT हुआ 4 से 5 जनवरी, और DV आपका 16 से 31 जनवरी कराया गया, ठीक है। और इस DV के बाद प्यारे विद्यार्थियों जो फाइनल result आया वो 8 मार्च को आया। यानी टाइपिंग जनवरी में ही हुआ, DV जनवरी में ही हुआ, 31 जनवरी यानी वो लगभग ख़त्म हो चुका था, पूरा फरवरी और 18 मार्च, यानी लगभग लगभग अगर हम बात करें प्यारे विद्यार्थियों 5 जनवरी से भी लेके बात करें कि जो टाइपिंग शुरू हुआ था और फिर DV हुआ था, उसके बाद जो फाइनल result आया था डियर स्टूडेंट, उसको आने में कितना समय लगा, तो लगभग लगभग आपके 30 दिन जो है वो लग गए। अब ये सिनेरियो जो है वो किसका है बच्चे? 30 दिन में मैंने बोले यहाँ पे 18 दिन तो आपके ये हो गए और 28 दिन ये हो गए, कितने हो गए भैया?
लगभग 46 से 50 दिन, ठीक है, 46 दिन यहाँ पे लग रहे हैं, लेकिन 50 दिन मान के चलो उसको कि लगभग 50 डेज क्या हो गए, लग गए 50 डेज। अब देखिए ये क्या हुआ, 2021 में ये सिनेरियो था। 2021 में इतना टाइम लगा फाइनल result आने में। क्यों? क्योंकि प्रोसेस बहुत वाइड था। प्रोसेस क्या था बच्चे? प्रोसेस था कि पहले mains होगा, फिर सब्जेक्टिव होगा, मतलब डिस्क्रिप्टिव होगा, उसके बाद इनका कंबाइंड result आएगा। यानी result जो है वो प्री का, फिर mains का और इसका सब्जेक्टिव का कंबाइंड result, फिर टाइपिंग का result, यानी फिर डीबी, यानी फाइनल result आने आने तक 4 से 5 result आपके आने थे, जिसकी वजह से टाइम जो है बहुत ज़्यादा क्या हुआ, बढ़ता गया। लेकिन अगर हम CGL 2022 की बात करें डियर स्टूडेंट, CGL 2022 अगर हम mains की बात करें तो यहाँ पे वो सिनेरियो नहीं था। 390 नंबर में, ठीक है, 390 में आपके टाइपिंग का, सॉरी आपका जो है cut off बनना है। बाकी जो कंप्यूटर है और टाइपिंग है इसका क्या है बच्चे, ये क्वालिफाइंग नेचर का है, लेकिन CPT और जो आपके डेस्क पोस्ट हैं उसके लिए पोस्ट जो है वो अलग अलग जो आपकी cut off है वो बन सकती है, वो अलग मैटर है। तो tier 2 का result जो है 390 वाला जो है वो 15 दिन बाद आएगा, ठीक है। सॉरी, tier 2 का जब 390 दिन का result आ जाएगा, मतलब जो आपका सेक्शन 1, सेक्शन 2 और सेक्शन 3 हुआ, 390 नंबर का जब पेपर का result आ जाएगा, उसके बाद बच्चे उसके 15 दिन बाद पोस्ट प्रेफरेंस भरा जाएगा, ठीक है। पोस्ट प्रेफरेंस के बाद फाइनल result आएगा। यानी यहाँ पे जो प्रोसेस है बहुत कम है, ठीक है। यानी यहाँ पे tier 1 का result आया, फिर tier 2 का अगर result आएगा उसके बाद तुरंत पोस्ट प्रेफरेंस आ जाएगा आफ्टर 15 डेज। यानी यहाँ पे जो प्रोसेस है वो कम है, तो result आने में, फाइनल result आने में आपको बहुत कम समय लगने वाला भी है। जैसे अगर हम बात करें tier 2 का एक्सेप्टेड date की, तो बच्चे आपको पता है कि 2 से 7 मार्च के बीच में एग्जामिनेशन हुआ था। 45 से 55 दिन अगर हम माने result में, किस में, फाइनल result में, तो इस फाइनल result में अगर हम इतना माने कि 45 से 55 दिन लगने वाला है, तो डियर स्टूडेंट लगभग जो result है वो आपका 28 अप्रैल से लेके 7 मई 2023 में आपका डिक्लेयर कर दिया जाएगा, ठीक है। यानी कि आप ये समझ के चलो कि 7 मई से पहले पहले आपका जो tier 2 का result है वो आ जाएगा। और ये tier 2 का जो result है बच्चे, ये expected लग रहा है कि इससे पहले आ जाए, और इसके 15 दिन बाद जो है वो पोस्ट प्रेफरेंस भरा जाएगा। तो आप लोग पोस्ट प्रेफरेंस कैसे भरना है, क्या करना है, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले ये जान लीजिए कि आपका जो expected cut off, जो expected result है बच्चे, वो आपका आ सकता है 7 मई से पहले पहले। ये हमने डाटा के हिसाब से बात किया कि कितना जो है वो ज़्यादा दिन होगा और कितना लगेगा। तो आप अगर चाहते हैं अपनी तैयारी अनअकैडमी से करना तो Unacademy Plus ज्वाइन कर सकते हैं। प्यारे विद्यार्थियों, PMYT discount code use करके यहाँ पे मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है। Unacademy Plus ज्वाइन करने के आपके बहुत सारे फ़ायदे हैं, जैसे कि यहाँ पे मॉक टेस्ट आपको मिलता रहेगा, आप को जो है क्लासेस बच्चे वो डेली बेसिस पे मिलेंगी, 400 से घंटे से ज़्यादा क्लासेस आपको मिलेंगी।
13 अप्रैल को बैच जो है स्टार्ट हो चुका है, CGL all India ranker batch जो कि 2023 CGL के लिए शुरू किया गया। तो सभी प्यारे विद्यार्थियों से अनुरोध है कि अगर आप चाहते हैं कि अपनी तैयारी इंडिया के बेस्ट एजुकेटर से करें तो आप अनअकैडमी ज्वाइन कर सकते हैं PMYT discount code use करके। यही नहीं, यहाँ पे आपको CHSL का बैच भी मिलेगा, यहाँ पर आपको नोट्स प्रोवाइड कराया जाएगा। ये जो नोट्स है बच्चे, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि इसका PDF form में भी आपको मिलेगा और प्लस आप जो है वो इसके बुक का भी फॉर्म ले सकते हैं, ठीक है। तो दोनों ही फॉर्म आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। तो PMYT discount code आप यूज़ कर सकते हैं फॉर मैक्सिमम डिस्काउंट। SSC ही नहीं बल्कि UPSC, bank, CDS, NDA, state PC, UGC NET और IIT NEET जैसे जितने भी एग्जामिनेशन है उसकी तैयारी अनअकैडमी पे कराई जाती है। यहाँ पे 1000 प्लस जो है वो कोर्सेस हैं बच्चे, और आप यहाँ पे जो 100 प्लस एजुकेटर से पढ़ सकते हैं एक टाइम में। तो आप बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे कर सकते हैं। PMYT discount code use करिए और जल्दी से Unacademy Plus ज्वाइन करिए, अपनी तैयारी जो है वो बेहतरीन तरीके से करते रहिए। Thank you so much, bye bye.